दोस्तों इस वीडियो में बात करूंगा सबनेटिंग के बारे में। सबनेटिंग भाई कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। यूनिवर्सिटी एग्जाम्स हैं, वाइवा है, इंटरव्यू है, प्लेसमेंट है, गेट है, नेट है, कुछ भी हो, वाइवा है, you know interview है, कुछ भी है, सबनेटिंग से क्वेश्चन पूछेगा। इस वीडियो में क्या क्या बात करने वाला हूं, तो सबसे पहले सबनेटिंग क्या होती है, क्या होने से पहले सबनेटिंग करने का कारण क्या है उसका रीजन समझेंगे। उसके बाद सबनेटिंग की एग्जैक्ट डेफिनेशन, दो फंडामेंटल आइडियाज यहाँ पर हैं, टाइप ऑफ सबनेटिंग जिसमें बात करूंगा, फिक्स्ड लेंथ सबनेटिंग क्या होती है, वेरिएबल लेंथ सबनेटिंग क्या होती है, दोनों को सॉलिड तरीके से न्यूमेरिकल से एक्सप्लेन करूंगा। और सबसे लास्ट में बात करूंगा subnet mask की। उसके अलावा इस वीडियो में बहुत सारे ऐसे कंसेप्ट, ऐसे आइडिया बताने वाला हूं जो बुक में आपको कहीं नहीं मिलेंगे। इंपॉर्टेंट बात, सबनेटिंग के ऊपर सर पहली और आखिरी वीडियो है, बहुत प्रयासों से बहुत डेटा कंपाइल करके सारा कंक्लूजन एक वीडियो में करूंगा। मन होगा तो लास्ट तक देखिएगा, मजा आपको आ जाने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बहुत बेसिक में बात करूंगा, सबनेटिंग का मतलब एक बड़े नेटवर्क को छोटे छोटे हिस्सों में डिवाइड करना, ये एक बेसिक आइडिया है। बड़े नेटवर्क को छोटे पार्ट्स में, छोटे सबनेट्स बनाएंगे, उनको हम बोलते हैं सबनेटिंग। क्यों कर रहे हैं हम ये? पहला एक बेसिक रीजन हो सकता है यार नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेशन। इंडिया को हमने स्टेट्स में क्यों डिवाइड किया, स्टेट्स को हमने डिस्ट्रिक्ट्स में क्यों डिवाइड किया? एडमिनिस्ट्रेशन, मेंटेनेंस करना, कंट्रोल करना आसान है ना। तो इसी तरह जब एक बहुत बड़ा नेटवर्क होगा तो एडमिनिस्ट्रेटर्स एडमिनिस्ट्रेटर्स के लिए मुश्किल हो जाता है सर सब कुछ हैंडल करना। तो पहला बड़ा रीज़न क्या है, ताकि उनका एडमिनिस्ट्रेशन, उनकी मैनेजमेंट करना आसान हो सके, पहला कारण। दूसरा एक रीज़न क्या हो सकता है, काइंड ऑफ सिक्योरिटी। देखो एक कंपनी में, एक ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होंगे, एक फाइनेंस डिपार्टमेंट होगा, कोई प्लानिंग डिपार्टमेंट होगा, कोई डेवलपमेंट होगा, लाइक this, है ना। कहीं डेवलपमेंट हो रहा है, कहीं हमारी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज होंगी, आ, कहीं हमारी हेल्प डेस्क होगी, कहीं पे एचआर बैठा होगा। क्या आप चाहते हैं सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से हर कोई एक नेटवर्क पे काम करे? जी नहीं। तो कभी-कभी हम नहीं चाहते कि जहां पे हम क्लासिफाइड इंफॉर्मेशन, सिक्योर इंफॉर्मेशन हम डिस्कस कर रहे हैं या उस पर काम कर रहे हैं, वो एक आम डेवलपर के साथ या मार्केटिंग या सेल्स टीम के साथ वो डेटा शेयर्ड हो, या सेल्स का डेटा किसी और के साथ शेयर्ड हो। तो जब हम अलग अलग सबनेट क्रिएट कर देंगे तो उनकी क्या प्रॉपर्टीज़ है, उनको इंडिविजुअली मैनेज करना हमारे लिए आसान हो जाएगा। तो ये दूसरा बड़ा कारण है कि सबनेटिंग हम करते हैं। एक और इंपॉर्टेंट आइडिया सबनेटिंग का वो ये, सच में you know जब क्लासफुल एड्रेसिंग की बात करते हैं या जो नेटवर्क हमें मिल रहा है वो बहुत बड़ा है, हमें उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। अरे पड़ोसी के साथ वाईफाई नहीं शेयर कर लेते, वही वाला आइडिया है। तो एक बड़ा नेटवर्क, मान लीजिए दो घर हैं, है ना, एक आप हैं, आपका पड़ोसी है, एक बड़ा नेटवर्क आप लोगों ने परचेस कर लिया और उसके बाद आपस में शेयर कर लिया। नोएडा में दो कंपनी, अभी दोनों स्टार्टअप है, ज़्यादा खर्चा नहीं करना चाहते, एक बड़ा नेटवर्क लिया, उसकी सबनेटिंग की, आधा एक कंपनी ने यूज़ कर लिया, आधा दूसरे कंपनी ने यूज़ कर लिया। तो जब डिमांड, जब you know allocation ज़्यादा है, डिमांड उतनी है नहीं, तो सबनेटिंग करके आपस में डिवाइड कर सकते हैं। ये बेसिक आइडिया हुआ। तो अल्टीमेटली सबनेटिंग का कंक्लूजन अगेन, जब एक बड़े नेटवर्क को छोटे नेटवर्क्स में डिवाइड किया जाए, जिसके कारण मैंने आपको बताया सिक्योरिटी हो सकता है, मैनेजमेंट इश्यूज हो सकते हैं, या सच में सप्लाई ज़्यादा डिमांड कम है, हम किसी और के साथ शेयरिंग करना चाह रहे हैं, ये सारे कारण, ये सारे आइडियाज़ हैं जिसको, जिसकी वजह से हम सबनेटिंग करते हैं। तो सबनेटिंग क्या है ये भी अब आपको समझ आ गया।
अब पॉइंट ये सर सबनेटिंग तो इतना ही है, टेक्निकली कैसे होता है सर, आईपी एड्रेसिंग में कैसे होता है, तो न्यूमेरिकल से बात करूंगा तो बात समझ आएगी आपको। कंक्लूड कर दूं फिर भी, एडवांटेज मैंने आपको बताया क्या क्या मुश्किल हो जाएगा किसी भी स्टेशन को ढूंढना। अभी क्या होता है, आप जब भी किसी होस्ट को सर्च करते हो, network ID, host ID, network ID का यूज करके पहले नेटवर्क ढूंढ लिया, फिर उसके अंदर होस्ट ढूंढ लिया। अभी आपको क्या पता उसके अंदर सबनेट है। पापा ने बोला जाओ दिवाली पे मिठाई का डब्बा उसके घर में दे के आओ। अभी आप वहां पे घर पहुंचे, घर के अंदर बंटवारा हो रखा है, बड़ा भाई अलग बैठा, छोटा भाई अलग बैठा, दादाजी अलग बैठे, अब आप कंफ्यूज हो गए, डब्बा किसको दे के आना है ये तो बताया नहीं था। उसी तरह you know जब पैकेट आएगा और वहां पे सबनेटिंग हो रखी होगी तो you know जो स्टेशन है जहां पे आपको पहुंचना है वो आइडेंटिफाई करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। ब्रॉडकास्टिंग मैं पहले बात कर चुका हूँ, लिमिटेड ब्रॉडकास्ट, डायरेक्टेड ब्रॉडकास्ट। तो अगेन मैं तो नेटवर्क के ऊपर ब्रॉडकास्ट करता हूँ, डायरेक्टेड ब्रॉडकास्ट। अंदर आऊंगा तो अब क्योंकि सबनेटिंग है तो वो आप नहीं कर पाएंगे, आपको जाके अलग अलग सबनेट के ऊपर ब्रॉडकास्ट करना पड़ेगा। इस तरह के कुछ लिमिटेड प्रॉब्लम्स हैं। वैसे सबनेटिंग सक्सेसफुल आइडिया सर मजे से इस्तेमाल करते हैं। अब दो आइडियाज मैंने आपको बताए थे, फिक्स्ड लेंथ और वेरिएबल लेंथ। फिक्स्ड लेंथ का मतलब क्या है? फिक्स्ड लेंथ का मतलब है कि जब हम नेटवर्क को डिवाइड करेंगे तो बराबर हिस्सों में डिवाइड करेंगे। कितने हिस्से होंगे वो अलग बात है। सी एस I T वाले आप हैं तो सर मैं साढ़े तीन हिस्से तो करूंगा नहीं, है ना, या तो दो करेंगे या तो चार करेंगे। इन जनरल अगर तीन करना है, पांच करना है तो उसकी मैनेजमेंट कैसे होगी वो भी डिसाइड करेंगे। तो जब हम बात करते हैं फिक्स्ड लेंथ सबनेटिंग की, इसका मतलब जितने भी सबनेट बनेंगे सबका लेंथ सेम होगा। जब हम बात करते हैं वेरिएबल लेंथ सबनेट की, तो इसका मतलब अलग अलग साइज के सबनेट बना सकते हैं, कोई बड़ा कोई छोटा हो सकता है, बेसिक आइडिया। तो अब इसको अगर अच्छे से समझना है सर, इसके डेप्थ में जाना है तो बेसिकली आपको सबनेटिंग करके देखनी पड़ेगी, न्यूमेरिकल सॉल्व करना पड़ेगा तो बात समझ आएगी, है ना। कुर्सी की पेटी बांध लो, कॉपी पेन निकाल लो, वीडियो को पॉज करते रहना, मजा आएगा आपको। बहुत सिंपल क्वेश्चन एक ले रहा हूँ। क्या क्वेश्चन है सर, पढ़ो क्वेश्चन क्या लिखा है। Consider a network having an IP address 200.1.2.0 and divide it, uh, this network into subnet. अब अगर हम ऑब्वियसली फिलहाल क्लासफुल एड्रेसिंग मान के चल रहे हैं तो 200 देखते ही आपने आइडेंटिफाई कर लिया सर ये तो क्लास सी का नेटवर्क है। क्लास सी का क्यों याद है ना, 192 से 223, या फिर जब इसको कन्वर्ट करेंगे 110, पहली तीन बिट अगर है तो क्लास सी का नेटवर्क है। तो अंदाजा लगाओ इसमें कितने आईपी होंगे सर, इसमें ओवरऑल 256 होंगे। तीन बाइट का जो हमारा नेट आईडी है और बाकी का 8 बाइट का हमारा होस्ट आईडी है। इसका सबनेटिंग करना है, बराबर साइज में कर दें, फिलहाल बराबर मान के चल रहे हैं क्योंकि फिक्स साइज सबनेटिंग की बात मैं कर रहा हूँ। ये लो बीच में लाइन खींच दी है ना। अब ध्यान से देखना, पहले तीन बिट तो नेट आईडी है, उसमें ना आप चेंज करोगे ना मैं चेंज करूंगा, वो दोनों के लिए सेम होंगे। इसका नाम रख देता हूं, मान लीजिए शॉर्ट में लिख देता हूं, तो इसका नाम हो गया सबनेट वन और सर इसका नाम हो गया सबनेट टू। ठीक बात, चलो अब चालू करते हैं। तो जो नेट आईडी है सर वो दोनों के लिए रहेगी सेम लाइक this. तो 200 यहाँ पे डॉट वन डॉट टू ये रख देता हूँ सेम। अब जो हमारा आखिरी एट बाइट्स है, एट बिट्स है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ये अलग अलग होगा और इसी की मदद से हम क्या करेंगे सर, इसी की मदद से आपस में डिवाइड करेंगे। तो एक काम करते हैं, जैसा हमने class A class B class C में किया था, पहले बिट इसको दे देते हैं जीरो और पहली बिट इसको दे देते हैं वन, बराबर हिस्से में डिवाइड कर रहे हैं, इजंट इट। अब पहली बिट जीरो होने के बाद अब ये फिक्स कर दिया, मैं चेंज नहीं कर सकता, यानी कि अब जो मेरा नेट आईडी है जो पहले 24 बिट का होता था सर, अभी वो हो गया 25 बिट्स का। तो एक और बात, छोटे छोटे स्टेटमेंट पूछते हैं ना, सबनेटिंग में बिट किधर से किधर जाता है? सबनेटिंग में बिट जाता है होस्ट आईडी से नेट आईडी में, क्योंकि आपका नेटवर्क छोटा हो रहा है तो आपके नेटवर्क के अंदर होस्ट कम होंगे तो होस्ट आईडी कम होगा, और नेटवर्क क्योंकि you know number of networks बढ़ रहे हैं, एक से दो हो रहे हैं, तो एक बिट आपने ट्रांसफर कर दी। अगर आपको चार सबनेट बनाने होते तो दो बिट करते, आठ बनाने होते तो तीन बिट करते, तो सीएसआईटी वाले जानते हैं। ठीक है सर, सिंगल बिट ट्रांसफर कर दी। सिमिलरली इसका भी ये हो गया नेट आईडी सर, और इसका लेंथ भी हो गया 25 बिट्स। अब आपके हिस्से में कितने आए? होस्ट के हिस्से में सेवन बिट आए। सेवन बिट में क्या कर लोगे छोटे से छोटा? सर एक आइडिया हो सकता है कि सबका सब जीरो कर दे, और एक आइडिया हो सकता है कि सेवन टाइम्स उठा के वन रख दें, यही है ना। चार एक कम कर लो भाई, चार और तीन सात, यस। जब आप सेवन बिट जीरो करोगे तो आई थिंक जो एड्रेस आएगा ऑब्वियसली वो आ जाएगा जीरो, और पहला तो जीरो रिजर्व हो गया, वो तो मैं चेंज कर नहीं सकता। जब बाकी का सब वन कर दोगे तो ये आई थिंक क्या आएगा, ये आएगा वन ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब टोटल रेंज रही थी कहां से कहां तक, जीरो से टू फिफ्टी फाइव तक। तो पहले जीरो से वन ट्वेंटी सेवन यानी कि ओवरऑल वन ट्वेंटी एट किसके हिस्से में आ गए, पहले सबनेट के। दूसरे हिस्से में क्या आएगा, अब देखो पहली बिट तो वन रिजर्व कर दी, मैं चेंज कर नहीं सकता। दूसरे केस में क्या करूंगा, मेरे पास जो है या तो मैं इन सबको सेवन जीरो कर दूंगा या फिर वन के बाद मैं सेवन टाइम्स वन कर दूंगा। So now this will become what, this will become one twenty eight, this will become what, two fifty five. अरे बहुत कॉमन सेंस है यार, जीरो से टू फिफ्टी फाइव तक डिवाइड किया, आधे पहले के आधे यानी कि जीरो से वन ट्वेंटी सेवन तक पहले वाले के हिस्से में आ गए और वन ट्वेंटी एट से टू फिफ्टी फाइव तक दूसरे के हिस्से में चले गए। कुछ और कंक्लूजन्स, एक एक पॉइंट लिख के लाया हूँ। यस, जरा इसको देखो, ओए होए मजा आ गया, मजा आ गया, ये देखो ध्यान से। तो अब जो पहला एड्रेस है, हमने सारे पॉइंट समझे, जो पहला एड्रेस है आपको याद है किसी भी नेटवर्क का वो रिजर्व्ड होता है नेटवर्क के आईडी में, तो इसका पहला एड्रेस क्या है, जीरो। तो ये सर नेटवर्क का आईडी है। तो आप सब पूछेगा पहले सबनेट का आईडी क्या है, उस सबनेट तक पहुंचना क्या बोलेंगे सर, पहले सबनेट का आईडी है two hundred dot one dot two dot zero. Similarly second subnet का आईडी क्या है, इसका पहला एड्रेस वन ट्वेंटी एट, पहले एड्रेस और आखिरी एड्रेस वो अलोकेटेबल तो होता नहीं है, वो तो स्पेशल एड्रेस है, तो ये रिजर्व कर दिया सर। सिमिलरली अब अगर इस सबनेट पर ब्रॉडकास्ट करना है तो जितनी भी होस्ट की आईडी है जब सब वन कर दोगे, यानी कि जो आखिरी एड्रेस है ये हमारा रिजर्व हो गया किसके लिए, ब्रॉडकास्टिंग के लिए इधर, और इसका आखिरी एड्रेस क्या बनेगा, वही 225, ये भी 255, ये भी रिजर्व हो गया किसके, ब्रॉडकास्टिंग के लिए। वैसे ओवरऑल दोनों के हिस्से में कितना आया, टू की पावर सेवन, टू की पावर सेवन, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एग्जैक्ट रेंज एड्रेस की क्या आई, जीरो से लेके 127, 128 से लेके 255, दैट इज ओके। लेकिन रिजर्व कितने कर दिए, दो, तो 128 से दो गया आपको कितना मिला 128, 128 से दो गया आपको कितना मिला 126, 120, I am sorry 126, yes. और एलोकेटेबल एड्रेस की रेंज पूछिए कई बार एग्जाम में, गेट में पूछ लेता, बताओ पहला एड्रेस जो एलोकेट किया जा सकता है, आखिरी एड्रेस जो एलोकेट किया गया होगा, तो आखिरी का रेंज पहले का रेंज, तो सर पहला और आखिरी रिजर्व है तो रियल रेंज आई वन से लेके 126 तक। सिमिलरली यहाँ भी रियल रेंज आई 129 से लेके 254 तक। बहुत सिंपल बात है, इसे रोक के पॉज करके एनालाइज कर लो, इसका मनन कर लो, चिंतन कर लो, मजा आ जाएगा। यस, आगे बढ़ता हूँ, आगे बढ़ता हूँ, बहुत सारी चीज़ सीख रहे होंगे। अब अगर इसी बात को ये कंक्लूजन बाद में कुछ इंपॉर्टेंट लिखा है क्या मैंने, वो वो जो मैंने आपको बताया वही है, हो कहाँ से किधर बोरिंग कर रहे हैं, सब नेटिंग में इसमें बीस चीज़ लिख लेना कि यहाँ से बिट बोरो करते हैं, होस्ट आईडी से नेटवर्क आईडी में जाता है, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, दोनों बराबर में है, क्या रेंज है। मुझे लगता है सारा कोई कुछ पूछ सकता है जो हमने लिख लिया यहाँ पे। अब सर इसी के चार हिस्से कर सकते हैं, अब देखो दो कर लिए तो चार भी हो जाएंगे, और मैं तो आपका टाइम वेस्ट कम करूंगा, वीडियो की लेंथ ज़्यादा हो जाएगी, बट इसको पॉज करके एनालाइज कर लो एक बार, चार हिस्से कैसे होंगे। यस, तो बहुत मीनिंगफुल और बहुत लॉजिकल बात है, एक एक पॉइंट आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर पाओगे। मैं आपका टाइम बचा लेता हूँ थोड़ा सा, और सर चार हिस्से करके लाया हूँ, देखो ध्यान से। जब चार हिस्से करोगे, जीरो से टू फिफ्टी फाइव तक जाना है तो क्या होगा सर, एक बिट रिजर्व होगी कि दो बिट, दो बिट बोरो करनी पड़ेंगी। तो यहाँ जो सारी कहानी जहाँ से निकलेगी, पहले सबनेट के लिए जीरो जीरो जो होस्ट आईडी वाला पार्ट था, नेट आईडी सबका सेम है, दूसरे के लिए जीरो वन, दो बिट में चार ही कॉम्बिनेशन बनेंगे, तीसरे के लिए वन जीरो और आखिरी वाले के लिए वन वन। नजर आया बोल्ड में लिखा हुआ मैंने। देन जब सारा जीरो रखोगे होस्ट आईडी में तो आपको जीरो मिलेगा, यानी कि पहला एड्रेस। जब सारा वन रखोगे तो सिक्सटी थ्री मिलेगा, यानी कि फर्स्ट और लास्ट। सिमिलरली ये जो दो बिट फिक्स हो गए, इसके बाद जब सारा जीरो रखोगे तो सिक्सटी फोर बनेगा, जब सारा वन रखोगे तो वन ट्वेंटी सेवन। सिमिलरली 128 से 192, सिमिलरली 192 से 255। चार हिस्से बांट रहे ना बराबर बराबर, 64 64 काउंट करोगे तो भी बात समझ आ जाएगी।
अब सबके हिस्से में रियलिटी में तो 64, 64, 64 ही गया होगा, हाँ कि ना? यस, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो रियल रेंज है 0 से 63, टोटल दो अब भी आप माइनस करोगे, वो जो सबनेट है उसका जो डायरेक्टेड एड्रेस हुआ वो, और जो डायरेक्टेड ब्रॉडकास्टिंग हुआ वो, तो एक्चुअली रियल रेंज कितनी मिली 62, जो कि 1 से 62 जाएगी। इधर भी पहला आखिरी जाएगा, तो रियल रेंज 65 से 126, रियल रेंज 129 से 190 और रियल रेंज 190 से 254। बहुत शानदार तरीके से पॉज करो वीडियो को, कॉपी पेन लो, बना के देखो। आप ये मत देखना हाँ पढ़ लिया समझ आ गया, आ रहा है सब समझ में, लेकिन करोगे सर मजा आ जाएगा। ठीक बात है। अब ये जो दो एग्जाम्पल आपने देखे, इसमें पूरी कहानी क्या थी? पूरी कहानी थी हमने बराबर साइज में डिवाइड किया। अब जब हम वेरिएबल साइज की बात करते हैं तो देखो वेरिएबल वैसे यहाँ पे ऐसा नहीं होता सी एस I T में, you know बेईमानी के भी अपने उसूल होते हैं कि जब वेरिएबल साइज पार्टीशनिंग करेंगे, इट्स नॉट लाइक कि आप बोल रहे हो 16 है, आ, मैं 5 एक में कर दूं और 11 एक में कर दूं, इस टाइप का नहीं, लेकिन कुछ बेसिक हद तक हो सकता है। जैसे देखो मैं एड्रेस सेम ले रहा हूँ, नेटवर्क सेम है, 200.1.2.0, कह रहा है इसको तीन सबनेट में डिवाइड कर दो, है ना। एक में रखना 126 और बाकी दोनों में रखना 62 62। अब इतना दिमाग आपका भी चलने लगा होगा। ये जैसे क्लास फुल एड्रेसिंग की थी, 50% ए को दे दिया, बचा हुआ 50 का 50 यानी कि 25 बी को मिल गया, लाइक दिस। तीन हिस्से करने हैं सर, कैसे करें बताओ? तीन हिस्से करने के क्या तरीके हो सकते हैं? तो बीच से डिवाइड कर देते हैं एंड देन एक हिस्सा एक तरफ रख लेते हैं, बाकी दोनों को आधा आधा डिवाइड कर देंगे। यस, अब अगर ये बात आप समझोगे, अब यहाँ पे वेरिएबल लेंथ क्यों है, देखो हमारे पास तो अपना पूरा ऑक्टेट है, यहाँ पे फिक्स कर दिया जीरो, ये पूरा 50% स्पेस इसे मिला, बचा हुआ 7 बिट इसके पास। इधर क्या करूंगा, इधर 1 फिक्स कर देता हूँ, अभी 1 दोनों के पास 1 आएगा, लेकिन इसको फर्दर डिवाइड करना है तो 1 के बाद एक के हिस्से में आ जाएगा 0, एक के हिस्से में आ जाएगा 1। तो अब इनके पास कितना कितना बचा बताओ, इसके पास भी 6 बिट का होस्ट बचा, इसके पास भी 6 बिट का होस्ट बचा, और इसके पास बचा 7 बिट का। 7 बिट से कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, 2 की पावर 7 यानी कि 128, 126 मांग रहा है, उससे ज़्यादा मैं दे भी ना पाता क्योंकि दो तो चले जाएंगे नेटवर्क आईडी में और ब्रॉडकास्टिंग में। सिमिलरली 2 की पावर 6 कितना बनेगा, 64, 2 की पावर 6 कितना बनेगा, 64, मैं कितना दे सकता हूँ, 62, वही उसने मांगा है, 63 मांगते भाई साहब हम दे भी ना पाते। पूरा आइडिया समझ आ रहा है? ये देखो सारी डिटेलिंग फिर दोबारा से आपके लिए लिख के लाया हूँ, वीडियो पॉज करना, एनालाइज करना, पूरा पैटर्न मैंने आपको ऑब्जर्व करना सिखाई दिया है। यहाँ पर सिंगल बिट रिजर्व्ड है और यहाँ पर क्योंकि वेरिएबल लेंथ है, यहाँ पे दो दो बिट रिजर्व्ड है, तो अगेन 0 से 127 तक पहले 128 इसे मिल गए 128, इनको आधे आधे मिलेंगे, 128 से 191 64 मिलेगा, वन नाइन्टी टू से 255 अगेन 64 मिलेगा, दो दो माइनस करोगे, वो एड्रेसेस जो एलोकेटेबल हो सकते हैं सबका रेंज लिखा हुआ है। एक आध बिट भाई कहीं गड़बड़ी हो तो एक बार देखना, वैसे मैंने कोशिश तो की है कि गड़बड़ ना हो। इस वीडियो को रिकॉर्ड करने के लिए इतना उत्साहित हो रहा था मैं कि मैं पूरा डेटा भी एक बार क्रॉस चेक नहीं कर पाया, वैसे मेरे ख्याल से ठीक ही होगा। एक और मज़े की बात, एक और मज़े की बात, बहुत सारे लोग सोचते होंगे और या सोच सकते हैं, एग्जाम में मैंने क्वेश्चन देखे जानबूझ के कंफ्यूजन करता, तीन हिस्से करने थे ना, 50% एक में, सेकंड और थर्ड में बराबर बराबर बांट दिया। उल्टा नहीं हो सकता सर, उल्टा भी हो सकता, आप ऐसा कर लो ऐसा कर लो, that is also okay. So यहाँ पर जो पहला कंपोनेंट है उसको मैं 25 25 देता हूँ, थर्ड वाले को बड़ा बना देता हूँ, this I can also do. So यहाँ पर देखो क्या होगा, 0 0, क्योंकि 64 64 वाला पैटर्न है तो 0 से 63, 164 से 127 और आखिरी 128 से 255 इधर दे दो। वीडियो को पॉज करो, सारी डिटेल देखो, मेरे ख्याल से एक एक पॉइंट मैंने क्योंकि लिखा हुआ है तो कंफ्यूजन का कहीं कोई स्कोप होना नहीं चाहिए। Like this you can do, yes. तो अब यहाँ पर एक बात समझाता हूँ, subnet mask क्या होता है, subnet mask की क्या कहानी है। ये टर्म इंपॉर्टेंट है, कहीं कहीं काम आता है। देखो, जब तक हम क्लासफुल एड्रेसिंग पढ़ रहे हैं तो हमको क्लियर कट पता है कि कितने बिट का नेट आईडी है, कितने बिट का होस्ट आईडी है। जैसे अगेन ये जो एग्जांपल मैं लिख रहा था 200.1.2.0, the moment you say 200 sir it's a class C address, तो देयर इज नो रिक्वायरमेंट मैं आपको बताऊं तो आपको खुद में खुद पता है सर क्लास सी है ना, तो 24 बिट तो नेट आईडी है, बचा हुआ 8 बिट होस्ट आईडी है। लेकिन अब जब मैं सबनेटिंग कर रहा हूं तो फिर आपको क्या पता भाई, हो सकता है 24 बिट यानी कि 256 के आपने चार हिस्से क्यों, आठ हिस्से क्यों, कंफ्यूजन हो जाएगा ना। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, हमें अलग से हमें अलग से लेंथ बतानी पड़ेगी कि सर नेटवर्क की लेंथ इतनी, यानी कि नेट आईडी की लेंथ इतनी, होस्ट की इतनी है। अब इसको बताने का तरीका क्या है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट टर्मिनोलॉजी हो गया, बट इसको बोलते हैं subnet mask. subnet mask क्योंकि सबनेटिंग की वजह से बिट अलग अलग हो सकता है, बताना पड़ेगा। मान लीजिए जैसे हमने पहले एग्जाम्पल किया, वहाँ पे नेट आईडी हो गई थी 25 की और होस्ट आईडी हो गई थी 7 की। तो इस subnet mask को लिखते कैसे हैं सर, इसको लिखेंगे अगेन, जो हिस्सा नेट आईडी का है वहाँ तो वन लगाते हैं, जो होस्ट आईडी का है वहाँ पे ज़ीरो लगाते हैं। तो अगर मैं एग्जैक्टली आपको बताऊं तो क्या बनेगा, ये 25 टाइम्स आप वन लिखोगे और सेवन टाइम्स चार तीन और लगा लेता हूँ सर, सेवन टाइम्स आप ज़ीरो लिखोगे। तो इसको बोलते हैं subnet mask. जब भी आप एड्रेस बताओगे साथ में subnet mask भी बताओगे, पढ़ने वाला देख के समझ जाएगा अच्छा 25 बार वन है और सात बार ज़ीरो है, ठीक है, यानी कि 25 बिट का नेट आईडी है, सेवन बिट का होस्ट आईडी है। ऐसे लिखना थोड़ा you know obviously मुश्किल होगा, इसको आप वही डॉटेड डेसिमल नोटेशन में, सो 255 255 255, ये तो 24 हो गए, इधर एक वन और आ गया, सो एक डॉट लगा के दैट इज 128। तो अब ये आपका हो गया subnet mask. तो इससे क्या होगा, चीज़ों को लिखना पढ़ना आसान हो जाता है। डिफ़ॉल्ट केस में चेंज नहीं हुआ तो क्लास ए का subnet mask two two fifty five, क्योंकि आठ बार वन है, इधर सोलह बार है, इधर चौबीस बार है। तो फंडामेंटल अंडरस्टैंडिंग से मैं आपको चेंज करना है तो आप अलग से subnet mask दिखा के बता दोगे सामने वाले को कि सर हमने किस तरह से मैनेज किया। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे बोलूँ my subnet mask is two five five two five five, let me say again two five five, let me say one nine two. Now what does that mean? One nine two मतलब दो वन आपको लगाने पड़ेंगे, दो वन लगाने पड़े। और मान लीजिए इस कॉन्टेक्स्ट में बता रहा हूँ 200 के साथ ये है, क्लास सी का एड्रेस था, दो बिट से चार आपने डिवाइड किए होंगे, यानी कि चार टुकड़े करें, पूरी बात समझ आ जाती है। Yes, so that is the idea. अगर यहाँ तक पहुँच गए तो वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लाइक ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए, फोड़ने वाला हूँ। Back to back back to back networks की वीडियो आने वाली है और, और लेटेस्ट इंडस्ट्री में नॉन पढ़ाई वाला जितने भी अपडेट्स हैं, जॉब नोटिफिकेशंस हैं या कुछ इंपॉर्टेंट कॉलेज की इन्फॉर्मेशन है, काउंसलिंग इन्फॉर्मेशन, सब कुछ डालता रहता हूँ। Yes, thank you so much, bye bye. भगवान आप सभी को खुश रखे।